अब सब कुछ फीजिकल दोड धूप ये वो सब छोड़ करके सिर्फ पढ़ो पेपर दिखना चाहिए और पेपर पास तब होगा जब रोज का काम दिखना चाहिए आज तुम्हें सिंप्लिफिकेशन दिखना चाहिए पहले ये निप्टाना है एक चेप्टर फिर रीजनिंग का निप्टाना है एक पॉर्शन फिर जीके का निप्टाना है ऐसे अपने सामने हर रोज का टार्गेट बनाके और वो दिखना चाहिए क्लास में आकर के ध्यान से पढ़ना सुनना जो लोग इस टाइम पर क्लास छोड़ करके यूट्यूब पर लाइब्रेरी पर या एब पर पहुँच गए या बहुत ज्यादा ग्याननी लोग है बला अपने आप पड़ाब कोचिंग में जो उना था वो लिया कोचिंग में जो होना था उतना हो करके अगर तुम्हारा सेलेक्शन होना होता था तो लेता बहुत सारी ऐसी बात है जो हमने तुम्हें बताई और तुमने नहीं सुनी तुम्हारे उपर असर नहीं पड़ा उन बातों का तुम रह गए ऐसे गैप मत मारना अब जो गैप मारेगा और फिर रह जाएगा पिछले एक्सपेरियंस देख लो किसी भी कंडिशन पर पेपर तक बीच में गैप मत मारना यह हर रोज इंट्यूशन आता है दिमाग में कि यह बात आ सकती पेपर में यह बात ऐसे बता देनी चाहिए यह ऐसा करना चाहिए और इसलिए हर बार कानी आते हैं कि सर आपने जो बताया था वे बाते आई पेपर में एक के एक बात को बहुत ध्यान से सुनना जो अपस में बीच में पड़ोसी से बात करता दिख गया इतना पिटूगा याद रखोगे